हे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। और इस वीडियो में देखिए हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो बहुत ही अच्छे प्रॉफिट कर रही है, बहुत अच्छी ग्रोथ कर रही है और सेल्स ग्रोथ भी बहुत अच्छी है, साथ ही साथ सीएजीआर भी बहुत शानदार दे रही है। देखिए अगर 10 साल का इसका हम सेल्स ग्रोथ देखें तो 33% से बढ़ी है, पिछले 10 सालों में प्रॉफिट ग्रोथ 54% से और सीएजीआर 53% से बढ़ा है। यही अगर 5 साल में देखें तो 30% से सेल्स ग्रोथ बढ़ी है, प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ी है 81% से और 5 साल का जो सीएजीआर है वो है 110% और 3 साल का सीएजीआर अगर हम देखें इसमें तो 239% है। 3 साल का और इस साल का प्रॉफिट ग्रोथ और कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ नहीं दी है, लेकिन इस साल जो है सेल्स में जो, जो हमारा ये सीएजीआर है इसमें थोड़ी सी हमें गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि हर शेयर के प्राइस इस समय डाउन में रहे तो ये भी गिरा था और उसी में इसने माइनस के 2% में नेगेटिव रिटर्न इसने दिए हैं। बात करें देखिए इसके रिजर्व की, तो रिजर्व कंपनी ने बढ़ाए हैं, जहां माइनस में 4 करोड़ के थे वहां 86 करोड़ के पॉजिटिव हो गए हैं। और कर्जा अगर देखें आप तो जहां पहले कर्जा 23-24 करोड़ का हुआ करता था, बीच में लगभग ख़त्म कर दिया था, लेकिन अब फिर से थोड़ा सा कर्जा कंपनी ने लिया है क्योंकि ये अपने जो है काम को थोड़ा सा बढ़ाना चाह रही है, तो इसलिए थोड़ा सा कर्जा कंपनी को लेना पड़ा है। ग्यारह हज़ार का सॉरी ग्यारह करोड़ का कर्जा है कंपनी के ऊपर। तो कौन सी ये कंपनी है, क्या कामकाज करती है, सब देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ कोई शेयर आप डिस्कस करना चाहते हैं हमसे तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, कोशिश करेंगे उसके ऊपर एक फुल एनालिसिस वीडियो बना दी जाए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए कंपनी का अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो बहुत शानदार हमें नज़र आता है, जहां कहीं 48% हुआ करता था, इससे पुराना डाटा है नहीं, अगर वो होता तो उसमें और भी कम था, बहुत कम इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स की होल्डिंग थी इसमें। अभी जाके ये 72% हो चुकी है लेकिन, और एफआईआई के पास 2.2% की एक शानदार अच्छी खासी एक होल्डिंग बनी हुई है जो कभी जीरो हुआ करती थी पहले। डीआईआई के पास अभी भी कुछ भी नहीं है और पब्लिक के पास है 26%। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें अच्छा दिखाई देता है। और इस पब्लिक में भी अगर हम देखें तो सुभाष चंद्र जी हैं ये, इनके पास है लगभग पौने छः परसेंट के शेयर। और Sirsa deposit and advance limited है ये कंपनी है, इसके पास भी लगभग साढ़े चार परसेंट है। तो और सीधे सीधे एक और है सर्वोत्तम सिक्योरिटीज प्राइवेट लिमिटेड, इनके पास है 1.33%। तो आम पब्लिक के पास बहुत ही कम शेयर हैं इस कंपनी के।
अगर कंपनी की हम सेल्स देखें तो अगर बीच में देखेंगे आप, यहाँ पर 2007 में 11 करोड़ थी, लेकिन 8 में 2 करोड़, 1 करोड़, 1 करोड़, 9 करोड़, बहुत कम थी। और इस बीच शेयर प्राइस भी कंपनी का कुछ पैसे में हुआ करता था, 40 या 45 पैसे के आसपास हुआ करता था। लेकिन 2014 से अच्छी सेल्स कंपनी कर रही है, 14 करोड़, 13 करोड़, 50 करोड़ और इस बार एक सौ पचासी करोड़। तो अब जाके कंपनी का जो शेयर है ये ऊपर की ओर भागने लगा है और 40 रुपये के आसपास इस समय ट्रेड कर रहा है। साथ ही साथ अगर हम कंपनी के प्रॉफिट देखें तो जहां कहीं माइनस में 6 करोड़ के लॉस हुआ करते थे, वहीं 40 करोड़ के प्रॉफिट में कंपनी आ चुकी है। अगर देखिए चार्ट देखें तो चार्ट बहुत रिस्की दिखाई देता है, अच्छा नहीं था पहले, और सिर्फ और सिर्फ 46 पैसे में भी ये ट्रेड किया करती थी, इससे भी नीचे थी, करीब करीब 40 पैसे के आसपास ये कंपनी पहुंच गई थी, लेकिन अब 40 पैसे से 40 रुपये हो चुकी है। तो सीधे सीधे बहुत अच्छा 100 गुना का रिटर्न इसने दे दिया है। 1000 करोड़ की कंपनी है, थोड़ा रिस्की हो सकता है देखिए अभी। और 41 का इसका करंट प्राइस चल रहा है, चार रुपये बावन पैसे की बुक वैल्यू है, 26 का इसका पी है, तो पी ठीक मिल रहा है अभी। कंपनी का नाम है Ritesh properties and industries limited. इकतालीस रुपये नब्बे पैसे पे आज ये ट्रेड कर रहा है, अभी लाइव मार्केट चल रहा है। और कंपनी जो हमें कामकाज करते हुए दिखाई देती है, आप देखेंगे कि ये जो कंपनी है ये हमारी फैब्रिक में काम करती है, मतलब कपड़े में, रियल इस्टेट में काम करती है, शेयर्स में भी मतलब इन्वेस्ट भी करती है, डेरिवेटिव्स करती है, ऑप्शन भी करती है, फॉरेक्स और कमोडिटी में भी ट्रेड भी करती है, और भी बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हैं जिसमें ये करती हैं। और इसके जो चेयरमैन हैं ये हैं हमारे संजीव अरोड़ा जी। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी, इन्वेस्ट करना नहीं करना आपके ऊपर है। आप अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर ले लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।